येशु ने कहा, मसीहियों पर सताव तो आएँगे। इन आयतों का वातावरण पिछली आयतों से थोड़ा अलग है। यहाँ पर यीशु ने सताव के विषय में बताया है, लेकिन जब प्रेरित अपना छोटा मिशन ट्रिप पूरा करके वापस आए थे तो उन पर कोई सताव तो नहीं हुआ था। यहाँ 18वीं आयत में अन्य जातियों पर गवाही देने को भी लिखा है, जबकि पिछली आयतों में तो यीशु ने अपने प्रेरितों को केवल इज़राइल के घराने के पास ही भेजा था। फिर 20वीं आयत में यीशु ने कहा है कि सताव के समय पवित्र आत्मा तुम्हें बताएगा कि क्या कहना है, लेकिन पवित्र आत्मा तो तब तक उतरा ही नहीं था। मतलब ये आयतें यीशु के जीवन काल के बाद आगे के समय से संबंधित थी, जब प्रेरित अपना प्रचार शुरू करने वाले थे। तब उन पर भारी सताव होगा, यही यीशु कह रहा था। और केवल प्रेरितों पर ही नहीं, बल्कि हर उस मसीह पर जो यीशु मसीह के सुसमाचार का प्रचार करेगा। तो जैसा हमने चर्च के इतिहास क्लास में पढ़ा कि यीशु के स्वर्गारोहण के बाद प्रेरितों के समय से ही चर्च पर सताव शुरू हो गया था। फिर करीब 300 सालों तक मसीहियों पर भारी सताव हुआ और वहाँ से लेकर आज तक चल रहा है किसी न किसी रूप में। तो यीशु ने प्रेरितों से कहा, मत्ती दस सोलह, देखो मैं तुम्हें भेड़ों की नाई भेड़ियों के बीच में भेजता हूँ, सो सांपों के नाई बुद्धिमान और कबूतरों के नाई भोले बनो। इस आयत को विस्तार से समझने के लिए आप YouTube पर हमारा एक संदेश देख सकते हैं जिसका शीर्षक है भेड़ों की नाई भेड़ियों के बीच, सांप जैसे बुद्धिमान, कबूतर जैसे भोले। लिंक इस वीडियो के नीचे दिया हुआ है। मत्ती सात पंद्रह में झूठे भविष्यद्वक्ताओं और झूठे उपदेशकों को भेड़ की खाल में भेड़िए कहा गया है। यीशु ने बता रहा था कि ये झूठे उपदेशक उनका काम मुश्किल बना देंगे, प्रेरितों का। झूठे फरीसी और शास्त्री और प्रेरितों के समय में अन्य झूठे उपदेशक, ये सब प्रेरितों और दूसरे मसीहियों का भरपूर विरोध करेंगे जो भी यीशु का प्रचार करेंगे। इसीलिए ये आवश्यक था कि वे कबूतरों के नाई भोले तो हों, लेकिन सांपों के नाई चतुर भी। तो यहाँ सांपों की नाई चतुर का अर्थ है कि वे खतरे को तुरंत भांप जाएँ और वहाँ से तुरंत निकल जाएँ, जैसे सांप करता है। कबूतर की नाई भोले का अर्थ है कि वे शुद्ध रहें, कोई खोट या छल उनमें ना हो और अपने सताव करने वालों का वे बलपूर्वक विरोध ना करें। एक बात जो प्रचार के समय हर मसीही को याद रखनी है वो ये है कि हम परमेश्वर का कार्य करने के लिए निकलते हैं, इसलिए हमें बिना कारण लोगों से नहीं उलझना है। जितना जरूरी हो उतना ही तर्क करें।
प्रचार के समय हमें यह ध्यान रखना है कि हम बिना वजह किसी मुसीबत को न्योता ना दें, बिना वजह किसी से बहस में ना उलझें। आपको कई ऐसे लोग मिल जाएँगे जिन्हें परमेश्वर में तो कोई रुचि नहीं होती, लेकिन वे आपसे बेकार की बहस में उलझ जाएँगे। अगर वो कोई सार्वजनिक स्थान है, जैसे कोई पब्लिक प्लेस, तो पता नहीं क्या परिणाम निकले। इसीलिए जहाँ लगे कि खतरा बढ़ रहा है, वहाँ से चुपचाप निकल जाएँ। किसी धार्मिक स्थल के सामने खड़े होकर उनके धर्म के विषय में कुछ ना बोलें। तो अपनी तरफ से आप कबूतरों की नाई अर्थात निष्पाप, शुद्ध और अहिंसावादी रहें, लेकिन जो बुद्धि परमेश्वर ने आपको दी है उसका भी प्रयोग करें और बिना वजह क्लेश को आमंत्रित ना करें। ऐसी परिस्थितियों से बचें जो आपको बेवजह खतरे में डाल सकती हैं। अब इसका मतलब यह नहीं है कि आप सुसमाचार के खातिर बिल्कुल खतरा मोल नहीं लेंगे, नहीं, ऐसे भी हालात हो सकते हैं जहाँ आपको खतरों के बीच में ही सुसमाचार सुनाना पड़े। अगर आप ये संदेश पूरा देखना चाहते हैं तो आप इसे हमारे website Hindi Bible study dot com पर देख सकते हैं। ये वीडियो हमारे नवंबर के videos में अपलोड किया हुआ है, तो जिनके पैकेज में भी नवंबर का महीना शामिल है उनको ये वीडियो उनके my account में नवंबर के videos में मिल जाएगा। अगर आप हमारे वीडियो फोन पर देख रहे हैं तो अच्छी स्पीड के लिए कृपया गूगल क्रोम या मोजिला फायरफॉक्स ब्राउजर इस्तेमाल करें। तो इनको डाउनलोड करने के लिए आप प्ले स्टोर में जाएँ और ऊपर गूगल क्रोम टाइप करें, फिर आप गूगल क्रोम ब्राउजर पर क्लिक करें और उसे इंस्टॉल करें। ये एकदम फ्री है। इसी तरह आप मोजिला फायरफॉक्स टाइप करें, फिर आप मोजिला फायरफॉक्स ब्राउजर पर क्लिक करें और उसे इंस्टॉल करें। ये भी एकदम फ्री है। इसके बाद आप गूगल क्रोम ब्राउजर को क्लिक करके उसे खोलें और उसमें Hindi Bible study dot com type करें, मतलब पूरा Hindi Bible study dot com एक साथ बिना किसी गैप के। तब हमारा वेबसाइट गूगल क्रोम में खुल जाएगा और आपके वीडियोस अच्छे से चलेंगे। इसी तरह आप मोजिला फायरफॉक्स ब्राउजर भी क्लिक कर सकते हैं और उसमें भी बिना गैप के Hindi Bible study dot com type कर सकते हैं। उसमें भी हमारे videos बिल्कुल आराम से चलेंगे। इसके अलावा अगर आप चाहें तो बेहतर स्पीड के लिए आप वीडियो के नीचे बने प्ले बार पर सेटिंग्स का चिन्ह दबाकर 240p 240p select कर सकते हैं, जिससे आपका बहुत ही कम डेटा खर्च होगा।
240 सेलेक्ट करने के बाद आप वीडियो के बाहर कहीं भी क्लिक कर दीजिए, फिर वीडियो को पीछे ले जाकर शुरू से देखिए। अगर आप हमारे WEBSITE के विषय में जानकारी हासिल करना चाहते हैं तो आप YouTube पर हमारा संदेश देख सकते हैं, जिसका शीर्षक है एक विशेष सूचना, हमारी मिनिस्ट्री का अगला चरण, second phase of our ministry. उसका लिंक इस वीडियो के नीचे दिया हुआ है।